हेलो विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से डॉक्टर नामवर सिंह, जो हिंदी आलोचना के क्षेत्र में एक जाना माना और प्रतिष्ठित नाम है, उनके निबंध काव्य बिंब और सपाट बयानी के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। काव्य बिंब और सपाट बयानी नामवर सिंह की कृति कविता के नए प्रतिमान में विशेष स्थान रखता है, उसी में से लिया गया है और इस निबंध में उन्होंने एक विशिष्ट उद्देश्य लेकर अपनी बात को कहने का प्रयास किया है। उन्होंने इस निबंध के अंतर्गत जिन बातों को विशेष रूप से लिया है, उनमें से तीन बातों को हम यहाँ पर विशेष रूप से देख सकते हैं। जो वो उनमें पहली बात जो है वह है कि क्या कविता मूर्त विधान के बिना कविता नहीं रहती है। अर्थात जब तक किसी कविता का मूर्त विधान, मूर्त रूप हमारे सामने नहीं आए, उससे कोई एक मूर्ति हमारे सामने स्थापित नहीं हो, तब तक कोई कविता कविता नहीं रहती। क्या ऐसा है? ये प्रश्न उन्होंने उठाया है। और दूसरी बात जो उन्होंने यहाँ उठाई है, कहनी चाहिए वह है कि यदि बिंब काव्य में आते हैं तो उसकी स्थिति कैसी होना चाहिए। यदि कविता कविता तभी होती है जब उसमें बिंब विधान होना चाहिए, तो वह किस प्रकार होना चाहिए, उसकी स्थिति कैसी होना चाहिए, ये दूसरी बात उन्होंने उठाई है। और तीसरी बात जो उन्होंने कही है वह है कि धीरे धीरे परिवर्तन के हाथों में पड़कर बिंबों के प्रति जो ललक नई कविता में थी वह साठोत्तरी कविता में कम होती गई है। इसका क्या कारण है, ये सारी बातें वे यहाँ उठाना चाहते हैं। क्योंकि जब हम साठोत्तरी कविता में देखते हैं तो वहाँ पर बिंब विधान के स्थान पर सपाट बयानी देखने को मिलती है। यहाँ पर लेखक ये भी कहना चाहते हैं कि बिंब प्रयोग से क्या हानियाँ हैं और सपाट बयानी किन स्थितियों की ओर संकेत करती है। इन सब बातों को उन्होंने स्पष्टता से उदाहरण सहित उठाने का प्रयास किया है। उन्होंने तथ्य उठाए हैं, काव्यशास्त्र को भी यहाँ पर प्रस्तुत किया है। उन सब बिंदुओं को हम क्रमवार यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे, जिससे उनका पूरा कथन, पूरा वक्तव्य हमारे सामने स्पष्ट होकर उजागर हो सके। सबसे पहले जब मूर्तिमत्ता की बात आती है तो उन्होंने जिस बात पर प्रकाश डाला है वह है कविता की मूर्तिमत्ता से संबंधित बात को। नामवर सिंह ने निबंध के प्रारंभ में ही इस प्रश्न को उठाने का प्रयास किया है कि यह आम धारणा क्यों है कि कविता मूर्त होती है। मूर्तिमत्ता के आधार पर ही प्रारंभ से लेकर अभी तक कविता का मूल्यांकन होता आया है। और उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा है कि ये परंपरा उतनी ही पुरानी है जितनी पुरानी या तो कविता है या फिर का, कविता के विषय में, काव्य के विषय में चर्चा की बात हम कह सकते हैं। यहाँ पर नामवर सिंह ने अभिनव गुप्त की अभिनव भारती का उदाहरण भी दिया है और रस प्रकरण के दौरान की गई अभिज्ञान शाकुंतलम जैसी कृति के एक श्लोक का उदाहरण भी दिया है। और इस प्रकार से कविता की मूर्तिमत्ता की ओर उन्होंने संकेत करना चाहा है। यह एक अलग बात हो जाती है कि उन्होंने इसे विभावन व्यापार का नाम दिया है। अभिनव गुप्त के समकालीन भट्टनायक थे। भट्टनायक ने भी इस बात को भावकत्व व्यापार के रूप में कहा है। विभावन व्यापार का ही पूर्व रूप भावकत्व व्यापार बताया जाता है। हमने काव्य शास्त्र में इन चीज़ों को पढ़ा है। हमने वहाँ पर भरत के सूत्र के व्याख्याकार सभी विद्वानों को पढ़ा है, तो वहाँ हमने इस बात को बिल्कुल स्पष्ट किया था। पर जहाँ बात आकर रुकती है वह मूर्तिमत्ता पर आकर रुक जाती है। इसलिए यहाँ पर डॉक्टर नामवर सिंह काव्य शास्त्र के विद्वानों को भी अपने साथ लेकर अपनी बात को स्पष्ट करना चाहते हैं। आधुनिक युग में चित्र भाषा की बात की है छायावादी कवि पंत ने। उन्होंने अपने पल्लव की भूमिका में इस बात को उठाया था और यदि हम निराला को देखें इसी समय के कवि, तो निराला ने इसे चित्र भाषा की विराटता से जोड़कर काव्य में रूप और अरूप शीर्षक निबंध लिखकर अपनी बात को स्पष्ट किया था। इन सारी चीज़ों को यहाँ पर नामवर सिंह कोट करते हैं। उन्होंने हिंदी आलोचना में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी इस प्रसंग पर अपने विचार व्यक्त किए हैं, इस बात को भी सामने रखा है, क्योंकि शुक्ल हमारे जाने माने आलोचक इतिहासकार हैं, उन्हें छोड़कर कोई बात कही जाए तो वह अधूरी रहती है। उन्होंने इस विषय में जो लिखा है उसे यहाँ पर हम कोट करते हैं और वह चीज़ है कि वस्तु विन्यास प्रधान कार्य है। यदि वह अच्छी तरह बन पड़ा तो पाठक के हृदय में दृश्य के सौंदर्य, भीषणता, विशालता आदि का अनुभव थोड़ा बहुत आप से आप होगा। यहाँ पर जो बात रेखांकित करने वाली है वह यह है कि शुक्ल जी ने सीधे भावोद्गार को काव्य शिष्टता के विराट माना है। इस विवेचन से यहाँ यह भी स्पष्ट करने का नामवर सिंह ने प्रयास किया है कि बिंब के प्रति या भाषा में चित्रमयता के प्रति कोई विचारधारा नई कविता की ही देन नहीं है। इसका बहुत पहले से किंचित हल्के रूप में ही सही यह प्रचलन अवश्य रहा था और इसी बात को सिद्ध करने के लिए उन्होंने शुक्ल को, पंत को, निराला को और भवभूति पिछले जो अभिनव गुप्त आदि विद्वान हैं, उन सबको ही यहाँ पर भट्टनायक को सामने रखा है, उनके मत को प्रस्तुत किया है। इसी प्रसंग में फिर बात को आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर नामवरसिंह ने काव्य बिंब की प्रतिष्ठा से संबंधित विचार अभिव्यक्त किए हैं। काव्य बिंब की प्रतिष्ठा के विषय में उन्होंने छायावाद की चर्चा की है और वो कहते हैं कि छायावाद में जिस चित्र भाषा की वकालत की गई थी और पंत ने ही नहीं, बल्कि सभी छायावादियों ने इसे कविता का अनिवार्य गुण माना था और ऐसा मानकर ही काव्य सृजन किया था। पर बीच में अर्थात उसके बाद वाले समय में जब हम देखते हैं तो ये विचारधारा कुछ दब गई थी। प्रगतिवादी काव्य आया उसके बाद तो प्रगतिवादियों ने उस पर विशेष ध्यान नहीं दिया। लेकिन प्रगतिवाद के बाद जब नई कविता का दौर प्रारंभ हुआ तो वैसे ही काव्य बिंब की बलपूर्वक कविता में पुनः प्रतिष्ठा की गई थी। इस तरह से छायावाद के अंत में प्रतिक्रिया स्वरूप जब कविता का भाव में, भाव से विचार की ओर और कल्पना से वास्तविक, वास्तविकता की ओर जुड़ाव हुआ तो एक बार की कविता में वक्तव्य देने की बारसी ही आ गई थी। उन्होंने इसके विषय में अपनी बात को विस्तार देते हुए कहा है कि पंत की युगवाणी इसी संक्रमण काल की रचना है। काव्य मूल्यांकन के प्रतिमान के रूप में बिंब को प्रतिष्ठित करने का प्रयास हिंदी में संभवतः पहला ही था। और यदि बिंब की खोज की बात की जाए तो बिंब की खोज पूरी तरह नई नहीं कही जा सकती। यह स्थापित तथ्य है। इस बात को नामवरसिंह स्वीकार करते हुए अपनी बात कहते हैं कि इस रूप में स्वीकृति नई कविता में प्राप्त हुई, परंतु वह अलग अलग रूपों में पहले भी काव्य के अंतर्गत विद्यमान थी। आलोचना के स्तर पर बिंब को स्वीकृति देने वालों के विषय में उन्होंने चर्चा की है और कहा है कि केदारनाथ सिंह ने ऐतिहासिक महत्व का कार्य किया है। इस विषय में उन्होंने स्वयं अपनी कविता में बिंब धर्मी कविताएँ लिखी है। 1960 का वर्ष ऐतिहासिक दृष्टि से नई कविता के विकास का चरम बिंदु था और इस बिंदु से एक रास्ता नई कविता की रूढ़ियों की ओर जाता था, जिसमें बिंब आदि विज्ञापित नुस्खों के अंधानुकरण की प्रवृत्ति थी और एक दूसरा रास्ता भी था और वह जो दूसरा रास्ता था वह सच्चे सृजन का रास्ता था, जिसमें बिंबवादी प्रवृत्ति के बंधन को तोड़ना आवश्यक प्रतीत हुआ था। इस तरह से 1960 उन्नीस सौ उनसाठ का जो वर्ष था, वो इस तरह का वर्ष था जब कविता दो ध्रुवों की ओर बढ़ी थी, एक बिंब को अपनाने वाला और एक बिंब के अलावा दूसरे बिंब को बिंब को छोड़कर अपनी बात कहने वाला कविता की बात करता था। इस तरह से नामवर सिंह ने अपने विचारों को इस निबंध में आगे बढ़ाया है। उनके अन्य बिंदुओं को जो उन्होंने इसमें स्पष्ट करने का प्रयास किया है, हम अपने अगले वीडियो में समझने का प्रयास करेंगे। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल भी बजा दीजिए ताकि आपको हमारे आगामी वीडियो स्वतः ही मिलते रहें।